हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम जो टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, आप फ्रेंड्स यही समझिए कि ये हमसे एग्ज़ाम में पूछा गया है और मैं एग्ज़ाम में ही सॉल्व कर रहा हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स ये टॉपिक हमारा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये हमारा मोस्टली एग्जाम में पूछा ही जाता है। तो फ्रेंड्स हम देख रहे हैं अपनी Unit-5 cycloalkane के बारे में, जिसका हम ऑलरेडी पार्ट वन cover कर चुके हैं, जिसमें हमने cycloalkanes का इंट्रो जाना था, क्या होते हैं, कैसे होते हैं, फिर उनकी method of preparation, physical properties और केमिकल रिएक्शन। तो फ्रेंड्स अगर आपने वो नहीं देखी हो तो फ्रेंड्स पहले उसको जाके जरूर देख लें, वो हम मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, आई बटन में आपको मिल जाएगा, नहीं मिलता तो आप कमेंट करके हमको बोल सकते हैं फ्रेंड्स। चलिए अब हम इसका देखते हैं पार्ट टू। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपना baeyer strain theory के बारे में, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरी है और आज हम इसको इतने ईजिली और अच्छे वे से समझने वाले हैं कि फ्रेंड्स आप इसको कभी नहीं भूलेंगे। और आपके ये समझिए फाइव मार्क्स या, या अगर टेन में कभी आता है तो फाइव और टेन मार्क्स ये आपके दोनों प्रॉपर कंप्लीट हो जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो साइक्लोप्रोपेन, cycloalkane, सॉरी cycloalkane हम ये पढ़ चुके थे कि ये हमारे वो कंपाउंड होते हैं जो हमारे साइक्लिक स्ट्रक्चर की फॉर्म में होते हैं, जैसे ये हमारे हैं। अब हमको यहाँ पे जो baeyer strain theory है वो इसका मतलब ये है कि जो हमारे baeyer strain theory है, इन्होंने जो cycloalkanes है इसकी स्टेबिलिटी के बारे में बताया था। अब स्टेबिलिटी क्या होती है इस चीज़ को हम पहले जानते हैं। स्टेबिलिटी का मतलब ये है, जैसे ये समझिए ये हमारा है एक साइक्लोप्रोपेन, फिर ये हमारा है एक साइक्लोब्यूटेन। तो स्टेबिलिटी से ये फिक्स है। स्टेबिलिटी का अगर हम हिंदी मतलब देखें तो बोलता है स्थिर, मतलब वो कितना स्टेबल है कोई कंपाउंड। और स्टेबल से मतलब हम सीधा समझते हैं मजबूत कोई कितना है, मतलब कितना स्ट्रांग है। और जो जितना ज़्यादा स्ट्रांग होगा वो उतना ही कम टूटेगा। सिंपल बात है, अगर कोई मान लीजिए लोहे का कुछ बना हुआ है तो वो क्या है, स्ट्रांग है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग से हम कह सकते हैं वो बहुत ज़्यादा स्टेबल है, तो वो क्या होगा, टूटेगा नहीं, जल्दी नहीं टूटेगा। तो वही यहाँ पे आता है कि ये हमारे जो कंपाउंड है ये हमारे रिंग की फॉर्म में है। जैसे ये देखिए C S sorry C S two C S two C S two, तो ये हमारा क्या है, साइक्लोप्रोपेन। तो अब अगर ये हमारा स्टेबल होगा तब क्या होगा, ये हमारा जो ये बॉन्ड है ये हमारे नहीं टूटेंगे। और अगर ये अनस्टेबल होगा, बहुत कम स्टेबल होगा, तब हमारे ये बॉन्ड है वो बहुत ईजिली टूट जाएंगे। तो इसी को हम मतलब पता लगाते हैं, स्टेबिलिटी बोलते हैं। और इसी स्टेबिलिटी को हमारे बताया था बेयर बाबा ने, baeyer strain theory के अकॉर्डिंग। तो चलिए हम इसको समझते हैं। तो baeyer strain theory के मुताबिक उन्होंने क्या बोला था कि जिस एंगल में, मतलब जिस भी कंपाउंड में जो एंगल स्ट्रेन है, एक वर्ड आप समझिए अभी केवल, उसको हम बाद में क्लियर करेंगे। तो जो एंगल स्ट्रेन है वो जितना ज़्यादा होगा, ये हमारी मेन थ्योरी है कि जो एंगल स्ट्रेन है वो जितना ज़्यादा होगा हमारा जो कंपाउंड है उसकी स्टेबिलिटी, मतलब वो कितना कम टूटेगा, वो स्टेबिलिटी उतनी ही कम होगी। मतलब एंगल स्ट्रेन जितना ज़्यादा स्टेबिलिटी उतनी कम। अब एंगल स्ट्रेन से पहले हम दो चार बातें ये समझते हैं कि हमने देखे थे अपने एल्केन। तो एल्केन हमारे सिंपल क्या होते हैं, जो हमारे होते हैं सिंगल बॉन्ड वाले, ठीक है। और एल्केन के अकॉर्डिंग जो हमारे ये साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन, cycloalkanes, ये बन रहा है, ये एक्चुअल में है तो हमारे एल्केन, तो उसके मुताबिक जो ये हमारा बॉन्ड है, जैसे ये कार्बन है, एक कार्बन ये है, एक कार्बन ये है, तो ये वाला जो बॉन्ड है हमारा, ये हमारा होना चाहिए कार्बन से कार्बन के बीच होना चाहिए 109 डिग्री 28 मिनट। ठीक है फ्रेंड, ये हमारा मतलब एक्चुअल में होना चाहिए। अभी आप समझते रहिए, ध्यान से सुनते रहिए, बस आपको एंड में पूरा क्लियर हो जाएगा। फोकस से सुनिए, हमारा एंगल होना कितना चाहिए, 109 डिग्री और 28 मिनट। sp3 हाइब्रिडाइजेशन होती है, ये मैंने कल भी आपको बताया था cycloalkanes में। तो sp3 के अकॉर्डिंग हमारी जो होनी चाहिए एंगल वो 109 डिग्री 28 मिनट। और देख लेते हैं, जैसे हमारा ये है तो C S three, sorry C S two, C S two, C S two, तो ये हमारा क्या है, कंपाउंड है साइक्लोप्रोपेन। तो इसके मुताबिक ये, ये वाला बॉन्ड है ये हमारा होना चाहिए, मैं ये बोल रहा हूँ होना चाहिए, हमारा कितना होना चाहिए, 109 डिग्री और 28 मिनट होना चाहिए। ये नहीं कह रहा मैं है, होना चाहिए 109 डिग्री 28 मिनट। ये हमारी ये थ्योरी का मेन भाग है, ठीक है। ये हमारा एंगल इतना होना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में हमारा होता नहीं है इतना। होता कितना है इस चीज़ को अभी हम देख लेते हैं। तो जैसे हम एग्जाम्पल लेते हैं अपना साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोप्रोपेन हम ऐसे लिख सकते हैं, वही हमारा ट्रायंगल की फॉर्म में। तो साइक्लोप्रोपेन एक तरह से देखें तो एक क्वाड्रिलेटरल एंगल है, उसके मुताबिक क्या होता है, यहाँ पे साइक्लोएल्केन में होता है 60 डिग्री। जो हमारा साइक्लोप्रोपेन है इसका एंगल होता है यहाँ 60 डिग्री। अब हमको चाहिए कितना, 109 डिग्री। तो 109 से 60 के बीच का जो डिफरेंस है उसी को हम बोलते हैं एंगल स्ट्रेन। नहीं समझे, अभी समझ लेते हैं कि जैसे हम लेट कीजिए ये हमारा इतना होना चाहिए, ये हम देखते हैं इतना होना चाहिए, और ये वाला जो हमारा एंगल है पूरा ये हमारा कितना है 109 डिग्री और 28 मिनट। तो हमारा जो एंगल है वो कितना होना चाहिए, इतना, लेकिन एक्चुअल में है कितना हमारा एंगल, 60। तो हमारा जो 109 डिग्री और 28 मिनट माइनस 60 डिग्री, ये जो हमारा निकलेगा ये हमारा होता है एंगल स्ट्रेन। मतलब ये वाला एंगल और ये एंगल जो मैन है इनके बीच का डिफरेंस ही हम कहलाता है एंगल स्ट्रेन। तो अब हम इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं इस चीज़ को हम समझ लेते हैं। तो बेयर ने ये बोला था, जो बेयर साइंटिस्ट थे, कि जितना ज़्यादा ये हमारा डिफरेंस निकलेगा कोई कंपाउंड उतना ही ज़्यादा अनस्टेबल होगा। अब ऐसा क्यों होता है हम इसको इससे समझते हैं कि एंगल स्ट्रेन हमने देखा, तो आप एग्जांपल समझिए, ये हमारा क्या था साइक्लोप्रोपेन, यहाँ देखिए बना हुआ है, इसमें जो एंगल होता है 60 डिग्री होता है, होना कितना चाहिए 109 डिग्री। अब हम समझते हैं ये यहाँ पे, ठीक है। अब 109 डिग्री का मतलब क्या है कि हमारा ये ऐसा होना चाहिए था, एंगल ऐसा, यही होना चाहिए। लेकिन ये क्या हो जाता है, रिंग क्लोज के चक्कर में ये कार्बन जब आपस में पास आते हैं तो हमारा एंगल कितना हो जाता है, 60 हो जाता है। तो अब क्या होगा, ये 60 हमने यहाँ इधर चिपका रखा है तब ये हमारा कितना है, 60 है। लेकिन ये क्या करेगा, अपने वापस में जो 109 होने चाहिए उसकी तरफ भी तो भागेगा ना। तो क्या होता है ये इस तरह इस पे मतलब ऑलवेज कोई स्ट्रेन रहता है, एक मतलब क्या रहता है, तनाव सा रहता है, प्रेशर दबाव रहता है कि ये एंगल अपना 109 की तरफ भागता है।
क्या रहता है कि ये है सिक्सटी लेकिन भाग किसकी तरफ रहा है, एक सौ नौ की तरफ भाग रहा है। तो इसी को इसने जो हमारे बेयर जी उन्होंने बोला कि ये हमारा क्या है, एंगल, जो हमारा ये एंगल है एंगल, और ये जो स्ट्रेन है ये दबाव है, दबाव और थ्योरी, इसी को हम बोलते हैं एंगल स्ट्रेन। और इसीलिए इस थ्योरी का नाम रखा गया, बेयर ने खोज की इसलिए बेयर नाम, और स्ट्रेन का मतलब तनाव और थ्योरी पूरी, तो यही होती है। तो क्या है ये ऑलवेज क्या होते हैं हमारे जो बॉन्ड हैं ये हमारे एक सौ नौ की तरफ क्या हो रहे हैं, रिपल हो रहे हैं। तो क्या है इन पे एक इतना सा मतलब क्या है एक दबाव है, प्रेशर है कि ये क्या है बार बार एक सौ नौ तक पहुंचना चाहते हैं। सिंपल है यही फ्रेंड। तो अब यहाँ पे हमारी ये चीज़ समझ आती है कि हम इसको पहले कैलकुलेट कर लेते हैं। तो कैलकुलेट का हमारा सिंपल फॉर्मूला क्या है कि एक ये भाग है एक यह भाग है, तो हमको सिंपल एक निकालना है, तो हम यहाँ पे वन अपॉइंट टू लगा देते हैं, दोनों का इक्वल होगा। फिर हमारा जो डिजायर्ड एंगल वो कितना है, एक सौ नौ डिग्री और अट्ठाईस मिनट। उसके बाद हमारा यहाँ पे एक्चुअल कितना है, साठ। अब फ्रेंड्स आप एक बात और समझ लीजिए जिससे आपको प्रॉब्लम ना हो, तो हमारा एक डिग्री is equal to होता है साठ मिनट, सभी को पता होता है पर हम रिकॉल कर लेते हैं एक बार। फिर हम इसको कैसे माइनस करेंगे, लोग इसी में कंफ्यूज होते हैं कि ये गलत आया होगा, तो हम यहाँ पे जल्दी से माइनस करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा क्या है, अगर हम अभी माइनस करेंगे यहाँ पे जीरो जीरो आ जाएगा, अभी कुछ नहीं, तो एट आ गया, टू आ गया, नाइन यहाँ आ गया और ये फोर, तो हमारा आया फोर्टी नाइन मिनट और twenty eight second, twenty eight minute sorry, forty nine degree twenty eight minute. अब हमारा क्या है अपॉन में टू है, तो हम जब इसको करेंगे क्वालिफाई तो हम कैसे करते हैं टू, तो हमने इसको जब डिवाइड करेंगे टू टू ज़ा फोर, फिर टू फोर ज़ा एट। अब यहाँ से हमारा एक जो एंग डिग्री है वो इधर जाएगी। अब यहाँ पे जाएगी एक सौ अट्ठाईस नहीं होगी, इसमें गड़बड़ी मत करना। यहाँ पे क्या आएगी, एक डिग्री बराबर हमारा होता है सिक्सटी मिनट, तो हमारा ये एक क्या होगा सिक्सटी, तो इसको हम ऐसे निकालेंगे कि सिक्सटी मिनट आ जाएगा प्लस ये हमारी ट्वेंटी एट मिनट पहले से थी, तो हमारा कितना हो जाएगा एट्टी एट मिनट। ठीक है फ्रेंड, तो हम यहाँ पे एट्टी एट मिनट है, फिर उसको हम टू से जहाँ डिवाइड करेंगे, टू फोर ज़ा टू, टू फोर ज़ा फोर, तो हमारा निकल के आता है twenty four degree forty four minute. ये हमारा सिंपल निकल के क्या आया है एंगल स्ट्रेन। अब हम इसी प्रकार, ये हमने यहाँ पे जो एंगल स्ट्रेन निकाला आपने यहाँ देख लिया, तो इसी प्रकार हम बाकी को भी एंगल स्ट्रेन निकाल लेते हैं। ये हमने साइक्लोप्रोपेन का निकाला, सारा कुछ वही है 24, फिर हम ऐसे ही साइक्लोब्यूटेन का निकाल लेंगे 90, एक सौ नब्बे, एक सौ नौ होना चाहिए, तो इसका निकलेगा 9 डिग्री 44 मिनट। फिर हम साइक्लोपेंटेन का निकाल लेंगे, इसका निकलेगा जीरो। अब आते हैं साइक्लोहेक्सेन पे, तो यहाँ पे एक ये चीज़ होती है कि हमारा जो एंगल स्ट्रेन है वो माइनस में निकल के आता है, लेकिन फ्रेंड्स आपको एक बात पता होगी कि हमारा जो एंगल है वो कभी माइनस में तो होता ही नहीं है, बस क्या है रिवर्स हो सकता है कि इस फॉर्म में तब इधर से अंदर को हो जाएगा थोड़ा, तो यही होता है माइनस लिखो या प्लस, हमारा कितना है मेन ये है जो हमारा मैग्नीट्यूड कितना है फाइव डिग्री सिक्सटीन मिनट, उसको हम यहाँ लिख लेते हैं। उसके बाद हमने इसको एक चार्ट की फॉर्म में लिख लिया। तो हमारे बेयर की जो थ्योरी थी उसके अकॉर्डिंग क्या था कि जितना ज़्यादा हमारा एंगल स्ट्रेन होगा कोई कंपाउंड उतना ही ज़्यादा अनस्टेबल होगा। यही तो थी हमारी थ्योरी, क्या कहती है कि जितना ज़्यादा एंगल स्ट्रेन होगा स्टेबिलिटी उतनी ही कम होगी और अनस्टेबिलिटी उतनी ज़्यादा होगी। तो इसी के मुताबिक हम इसका ऑर्डर अरेंज कर लेते हैं। तो सबसे ज़्यादा इन चारों में एक तो इसकी ये थी कि ये हमारे पहले देख लेते हैं, इसके चारों को देखें 24 डिग्री है, इसका मतलब क्या है सबसे ज़्यादा ये है, तो सबसे ज़्यादा अनस्टेबल कंपाउंड कौन सा होगा साइक्लोप्रोपेन।
फिर हमारी क्या है, साइक्लोब्यूटेन में कम है, साइक्लोब्यूटेन। फिर हमारी 0.44 इसकी निकली, इसकी निकली है 5, तो हमारा 5 ज़्यादा है ना, तो हम यहाँ पे साइक्लोहेक्सेन लिखते हैं। फिर हमारा आता है साइक्लोपेंटेन। अब हमारा सबसे ज़्यादा स्टेबल इसके अकॉर्डिंग क्या है, साइक्लोपेंटेन स्टेबल है और अनस्टेबल सबसे ज़्यादा साइक्लोप्रोपेन है, क्योंकि साइक्लोप्रोपेन का सबसे ज़्यादा है और साइक्लो जो पेंटेन है उसका सबसे कम है। तो ये हमारी यहाँ तक थ्योरी हो गई। सिंपल है फ्रेंड्स, थ्योरी में कुछ नहीं, बस स्टेबिलिटी को उन्होंने बताना था और स्टेबिलिटी के लिए उन्होंने क्या किया था, यहाँ पे इनके एंगल स्ट्रेन निकाले थे और एंगल स्ट्रेन जितना ज़्यादा हमारी स्टेबिलिटी उतनी कम और अनस्टेबिलिटी उतनी ज़्यादा। स्टेबिलिटी अनस्टेबिलिटी ये तो उल्टा ही आप समझ ही रहे हैं। तो सिंपल हमारी ये थ्योरी कहती थी। अब मेन क्या था इसमें कि इसमें आते हैं हमारे फिर limitation, limitation of Baeyer strain theory. ये कभी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो दोनों साथ में आते हैं। और लिमिटेशन ये कहती है कि जो इन्होंने बताया उसमें कुछ ना कुछ कमी थी, तो वो क्या कमी थी उस चीज़ को हम समझ लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपने यहाँ पे ये चीज़ समझी अभी कि यहाँ पे क्या था, जितना ज़्यादा हमारा ये था, जो हमारा ये चीज़ है, जितनी ज़्यादा होगी एंगल स्ट्रेन उतना ज़्यादा क्या होगा, ये अनस्टेबल होगा। अनस्टेबल क्या है, अब आप खुद ही सोचिए कि मैं इस पर और ज़्यादा प्रेशर लगा रहा हूँ, ये बहुत ज़्यादा प्रेशर मैंने लगा दिया, इसका एंगल स्ट्रेन और ज़्यादा बढ़ गया, तो हम इसको और ज़्यादा दबाएंगे तो क्या करेगा, किसी को अगर हम मारें, किसी को अगर हम मारें तो उतना ज़्यादा बचने का प्रयास करता है, किसी को और ज़्यादा मारेंगे वो और ज़्यादा बचने का प्रयास करेगा, बचने की कोशिश करेगा, किसी को और मारेंगे वो और बचना चाहेगा, यही तो होता है। तो जब हम इसको यहाँ दबाएंगे इतना कम होगा तो क्या ये और ज़्यादा प्रेशर लगाएगा ऐसे करने के लिए। तो जैसे ही इसको थोड़ा सा मतलब एंगल स्ट्रेन ज़्यादा हो जाता है, ये हमारा क्या हो जाता है, टूट जाता है। और टूट के ये हमारी कौन सी देता है, रिंग ओपनिंग रिएक्शन। तो स्टेबिलिटी का मतलब यही था कि जितना ज़्यादा स्टेबल है वो उतना ही कम टूटेगा और उतनी ही कम ring stable ring opening reaction देगा, और जितना ज़्यादा इस पर स्ट्रेन डालेंगे ये हमारा टूट जाएगा और हमारी क्या हो जाएगी, रिंग ओपनिंग रिएक्शन देगा। ये हमारे सिंपल यहाँ पे आप साथ समझ गए होंगे। अब हम इसकी समझते हैं लिमिटेशन। तो लिमिटेशन के मुताबिक क्या था कि इस थ्योरी के मुताबिक केवल ये हमारी लोअर साइक्लोएल्केन के लिए थी। लोअर साइक्लोएल्केन कौन कौन से, सिर्फ शुरुआत के हम तीन तक ये दे सकती, साइक्लोप्रोपेन तक, साइक्लोब्यूटेन, साइक्लोपेंटेन, सिर्फ स्टार्टिंग की, साइक्लोहेक्सेन नहीं देता है ये एक्चुअली। अब क्यों होता है, तो इसमें ये है कि according to Baeyer cyclopentane should be much stable than cyclohexane. अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, साइक्लोपेंटेन जो है इसमें हमारे 0.44 है, साइक्लोहेक्सेन में कितना है 5 डिग्री 16, तो यहाँ 0 डिग्री और 44 मिनट है यहाँ ये, तो इसके मुताबिक तो हमारा स्टेबल साइक्लोपेंटेन होना चाहिए, क्योंकि इसका जो एंगल स्ट्रेन है वो कम है, इसका एंगल स्ट्रेन ज़्यादा है, यही तो होता है हमारा। तो बेयर के अकॉर्डिंग ये होना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में इसका उल्टा होता है, जो हमारा साइक्लोहेक्सेन है वो साइक्लोपेंटेन से ज़्यादा स्टेबल होता है। एक्चुअल में हमारा cyclohexane is more stable than cyclopentane. तो यहीं पे ये थ्योरी क्या हो जाती है हमारी, फेल हो जाती है इस जगह के लिए। तो हम कह सकते हैं कि ये हमारी सिर्फ क्या थी, छोटे तो स्टार्टिंग के तीन तक तो सही चली हमारी स्टेबिलिटी, लेकिन जो हेक्सेन पे आके हमारी क्या हुई, गड़बड़ हो गई। तो हम कह सकते हैं कि ये हमारी जो थ्योरी थी सिर्फ हमारे स्टार्टिंग के कुछ साइक्लोएल्केन के लिए थी, बाद के में है नहीं। और स्टार्टिंग के हमारे सीरियल वाइज देते हैं, ये हमारा जो मतलब ये जो साइक्लोप्रोपेन है ये हमारा सबसे ज़्यादा देता है रिंग ऑप्शन, रिंग जो हमारी ओपनिंग रिएक्शन है जो हमने कल भी देखी थी अपनी प्रिपरेशन रिएक्शन में। फिर साइक्लोब्यूटेन देता है, इससे कम देता है, ये और कम देता है। और साइक्लोहेक्सेन हमारा बिल्कुल मतलब बहुत ही कम रे, रेयर केस में ये हमारा देते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो ये थी, लेकिन हमारे यहाँ पे ये थ्योरी फेल हो गई। एक और बात, इससे हम यही समझते हैं कि जो हमारे हायर साइक्लोएल्केन है वो हमारे इस रूल को फॉलो नहीं करते हैं और वो हमारे रिंग ओपनिंग रिएक्शन नहीं देते हैं, बल्कि जो हमारे हायर हैं उनमें ये जो स्ट्रेन है वो और ज़्यादा होता है। तो आप समझ ही गए होंगे कि साइक्लोहेक्सेन में ज़्यादा है लेकिन पेंटेन में क्या है, कम है। तो हमारा इसके मुताबिक तो हेक्सेन ज़्यादा अनस्टेबल होना चाहिए, लेकिन क्या होता है हेक्सेन हमारा इससे ज़्यादा स्टेबल होता है। तो सिंपल, आई होप आप लोग ये पूरी की पूरी थ्योरी विद लिमिटेशन समझ चुके होंगे। अगर फ्रेंड्स आपको फिर भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में हमको लिख सकते हैं। और फ्रेंड फर्स्ट पार्ट जरूर देखें और वीडियो समझ आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम इसके आगे के टॉपिकों को कवर करेंगे। तो तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.